नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। यानी फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि समलंब चतुर्भुज के आकार का खेत है, उसको आप लाठे के माध्यम से, यानी आपके पास साढ़े पाँच हाथ का लाठा या आप कह सकते हैं निन्यानवे इंच का लाठा, साथ ही साथ उसको कह सकते हैं कि आठ दशमलव पच्चीस फुट का लाठा है, तो उसके माध्यम से आप अपने खेत को नाप करके बीघे में कन्वर्ट कर सकते हैं, वर्ग फुट में कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि एक बीघा में कितना वर्ग वर्ग लाठा होता है और एक बिस्वा में या एक बात करें अगर हम धूर की बात करें तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेगा, सारी डिटेल दूंगा, क्योंकि अगर लाठे की जानकारी आपको हो गई तो आपको किसी भी प्रकार के इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं है, आसानी से सभी प्रकार के खेतों का क्षेत्रफल आप कन्वर्ट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों तक शेयर करना। यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं इसी प्रकार के लगभग आपको डेढ़ सौ वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ, यानी डेढ़ सौ से लगभग दो सौ तक का वीडियो आपको इसी जो कि खेतों के क्षेत्रफल से संबंधित आपको मिल जाएंगे, जो कि भिन्न भिन्न आकार के होते हैं। पूरी जानकारी आपको मिलेगी। आपको चैनल के PLAYLIST में जाना है, वहाँ से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो इसके पहले हमने जो वीडियो आपको अपलोड कर रखा था उसको बताया था कि आपको मीटर के माध्यम से यानी फीते के माध्यम से खेत का क्षेत्रफल वर्ग फुट, वर्ग गज, hectare, बीघा में कैसे कन्वर्ट करें, पूरे डिटेल के साथ बताया था। वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखें तो अगर ये है आपका ये खेत, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, टोटल अगर हम देखें ये समलंब चतुर्भुज के आकार का है, जो कि अगर हम देखें तो इसको तीन भागों में बांट रखा है। ठीक है, अगर पूरी आकृति को देखते हैं तो समलंब चतुर्भुज बन रहा है, और अगर अलग-अलग हम इसकी फिगर की बात करें यानी इसके एरिया की बात करें या चित्र की बात करें, जिस प्रकार का इसका आकार है, तो एक त्रिभुज, ये इधर वाला त्रिभुज है एक, और वहीं एक त्रिभुज ये है, और बीच में है एक आपका, इसको आप कह सकते हैं आयत के आकार का खेत है। तो तीनों को मिला दिया जाए तो ये समलंब चतुर्भुज बन जाता है। अगर इसका क्षेत्रफल आप समलंब चतुर्भुज के आधार पर निकालना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस प्रकार से निकालेंगे। अगर अलग-अलग निकालना चाहते हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं। एक नंबर इसको मान लीजिए ये त्रिभुज है, दो नंबर इसको मान लीजिए और तीन नंबर इसको मान लीजिए। दोनों यानी तीनों का अलग-अलग निकाल के जोड़ देंगे तो भी आपका डाटा वही आने वाला है जो इस वीडियो में हम आपको बताने हैं समलंब चतुर्भुज के आकार का, यानी वही आएगा इसमें भी। ठीक है, तो आप जैसी आपकी इच्छा हो वो अनुसार कर सकते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल हमने आपको बताया था कि किस प्रकार से आप निकाल सकते हैं, आयत का भी बता रखा हूं। अगर ये वीडियो आप लगातार देख रहे हैं तो सारी जानकारी आपको हो जाएगी। तो चलिए 99 यानी हम इसको कह सकते हैं निन्यानवे इंच का लाठा है, या इसको हम कह सकते हैं अगर निन्यानवे इंच को अगर आप इसको फुट में बदलें तो आप जानते हैं कि एक फुट में बारह इंच होता है, ठीक है, बारह इंच होता है। तो बारह से अगर निन्यानवे को भाग कर देंगे तो आपका डाटा निकल के आएगा आठ दशमलव पच्चीस फुट। यानी लाठा जो होता है, लट्ठा जो होता है, जिसको लग्गी भी कहा जाता है, वो कहीं कहीं डाटा ज़्यादा साढ़े साढ़े छः हाथ का लेते हैं, कहीं कहीं साढ़े पाँच का लेते हैं। तो आपके यहाँ जो लेते हैं, जो भी आपके यहाँ लग्गी चलती है, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उस पर भी वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं साढ़े पाँच हाथ का लाठा, ठीक है। तो आइए क्षेत्रफल इसका देखते हैं। तो समलंब चतुर्भुज के आकार का क्षेत्रफल सिंपली क्या होता है, एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग अगुणित ऊंचाई। तो देखिए समांतर भुजाएं क्या हैं, समांतर भुजाएं देखिए यहाँ से ये वाली भुजा और ये ऊपर वाली भुजा दोनों क्या हैं, समांतर हैं। समांतर का मतलब आप एक उदाहरण से समझ सकते हैं, रेल की पटरी, रेलवे ट्रैक जो होता है वो ट्रैक जो होता है समांतर होता है, क्योंकि वो आपस में कहीं नहीं मिलती हैं, उनकी लंबाई हर जगह जो कि उनके बीच का गैप बराबर होता है, ठीक। तो वही समांतर भुजाओं का मतलब आप समझ गए होंगे। तो ये 50 लाठा है और नीचे वाली जो कि अलग-अलग लाठा में है इसकी लंबाई, तो टोटल आपको कुछ नहीं करना है, ये ऊपर वाली को भी और नीचे वाली जो भी 24 लाठा, ये 50 लाठा और ये 36 लाठा, टोटल इसको जोड़ लीजिए। और इसकी ऊंचाई कितनी है, 40 लाठा की है। देखिए ये इधर भी 40 है, इधर भी 40 लाठा है, यानी इसका क्या कर देना है, गुणा कर देना है और टोटल का बटे दो कर देना है। तो देखिए कैसे, यानी समांतर चतुर्भुज का योग, तो हमने समांतर भुजाओं का योग किया तो 50, 24, 50, 36, टोटल जब हमने जोड़ा तो 160 ये आपका लाठा निकला। वहीं लाठे की अगर ऊंचाई की बात करें तो 40 लाठा है, ये भी हमने 40 का गुणा कर दिया है, बटे इसको दो कर देंगे, आधा कर देना है बस। सूत्र में यही आपको फॉलो करना है, ठीक। समांतर भुजाओं का योग गुणित ऊंचाई बटे दो। तो जब हमने यहाँ से दो से काटा इसको तो ये आया आपका 20, ठीक है। अब सोलह दूना बत्तीस, यानी बत्तीस सौ वर्ग लाठा निकल के आएगा टोटल क्षेत्रफल, जो कि समलंब चतुर्भुज के आकार का जो खेत है इसका टोटल कितना निकल के आया, बत्तीस सौ वर्ग लाठा। अब देखिए एक बीघा बराबर आपका 400 वर्ग लाठा होता है। बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि मैंने इस पर वीडियो पहले प्रोवाइड कर रखा है लाठे से संबंधित कि ये रॉन्ग है, कहीं भी किसी भी प्रकार का रॉन्ग नहीं है। इस वीडियो में आपको प्रूव करके भी दिखाने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, ठीक है। अब देखिए अगर हम बात करें तो टोटल आपका क्षेत्रफल बत्तीस सौ वर्ग लाठा आया। अब एक बीघा की वैल्यू आपके निकल के आई चार सौ वर्ग लाठा, ठीक है। तो अगर हम बत्तीस सौ में चार सौ का भाग कर देंगे तो ये बीघे में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि एक वर्ग बीघे, एक वर्ग लाठा का डाटा ये चार सौ जब इसमें भाग करेंगे तो ये बीघे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो टोटल जितना डाटा आपका है, ठीक है, वो बत्तीस सौ यहाँ निकला है, तो इसमें चार सौ का जब हम भाग करेंगे तो आठ बीघा टोटल निकल के आएगी ज़मीन, जो कि ये समलंब चतुर्भुज के आकार का जो खेत है टोटल आठ बीघा निकल आएगा।
ये उत्तर प्रदेश से हम बात कर रहे हैं, पंजाब की बात कर रहे हैं, राजस्थान की बात कर रहे हैं, जहां डाटा एक्यूरेट चलता है सेम, ठीक। अन्य स्टेट के लिए अलग हो सकता है, इसलिए आप जहां से भी वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, उस वहां के लिए भी हम आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। अब देखिए, अब हम लाठे के माध्यम से इसको वर्ग फुट में चेंज करेंगे और वर्ग फुट से हम इसको बीघे में कन्वर्ट करेंगे, डाटा वही आने वाला है सेम टू सेम, ठीक। अब देखिए, एक लाठे की लंबाई जो होती है निन्यानवे इंच की होती है, या इसको आप कह सकते हैं आठ दशमलव पच्चीस फुट की होती है, ठीक। अब आपको क्या करना है कि टोटल वर्ग लाठे का क्षेत्रफल अगर हम निकालें, एक लाठा लंबा और एक लाठा चौड़ा, ठीक है, एक लाठा लंबा और एक लाठा चौड़ा अगर हम देखें तो ये आपका कितना निकल के आता है। वहीं अगर हम 20, आ, अगर देखिए एक एक लाठा हमने लंबा ले लिया है और एक लाठा चौड़ा, ये आपका एक धूर निकल के आता है, ठीक। विश्वांशी कंचवांशी इसको बोला जाता है। तो यानी एक आठ दशमलव पच्चीस का आठ दशमलव पच्चीस में जब गुणा करेंगे, यानी एक लाठा लंबा एक लाठा चौड़ा, टोटल खेत जो होता है एक धूर होता है, ठीक। अब देखिए, अगर आप जानते हैं कि एक बीघा बराबर आपका आपका 20 वर्ग लाठा होता है, ठीक है, और एक बीघा बराबर आपका 20 बिस्वा भी होता है, ठीक है, तो जैसे आप इसमें 20 से भाग कर देंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आपका बिस्वा में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसको आप यहाँ पे कह सकते हैं कि 20 बिस्वा होता है, एक बीघा बराबर आप 20 बिस्वा, तो यहाँ आप लिख सकते हैं 20 अब बिस्वा, ठीक है। अब 20 बिस्वा बराबर आपका कितना हो जाएगा, 400 वर्ग लाठा। अब एक बिस्वा के डाटा करेंगे तो आपको 20 से भाग करना का, तो 20 बिस्वा हम 400 होता है, यानी 20 वर्ग लाठा बराबर आपका एक बिस्वा होता है, ठीक है। 20 बी क्या होता है कि 20 अगर एक वर्ग एक बिस्वा बराबर आपका 20 वर्ग लाठा हो जाता है, ठीक। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एक जो आपका यहाँ पे धूर निकला है आठ दशमलव पच्चीस का आठ दशमलव पच्चीस में गुणा करेंगे तो अड़सठ दशमलव जीरो छः सौ पच्चीस वर्ग फुट आएगा टोटल, हमने वर्ग फुट में इसको बदल दिया, ठीक। अब एक धूर का एक वर्ग लाठा होता है, एक वर्ग लाठा का आपका एक धूर होता है, और एक बिस्वा में बीस वर्ग लाठा होता है, और एक बीघा में चार सौ वर्ग लाठा होता है, जैसा हमने आपको बताया। अब देखिए, कुल क्षेत्रफल हमने देखा कि बत्तीस सौ वर्ग लाठा आया, ठीक। अब इस वर्ग लाठा की जगह हम लिख सकते हैं अड़सठ दशमलव जीरो छः सौ पच्चीस वर्ग फुट। हमने टोटल एरिया को जो हमने निकाला इसको हमने किसमें चेंज कर दिया, हमने चेंज कर दिया आपको वर्ग फुट में। तो जैसे अड़सठ दशमलव जीरो छः सौ पच्चीस का हमने यहाँ पे गुणा किया बत्तीस सौ में, तो ये निकल के आया दो लाख सत्रह हज़ार आठ सौ वर्ग फुट। टोटल खेत किस में बदल गया, वर्ग फुट में बदल गया। अब आगे चलते हैं। देखिए, एक बीघे की वैल्यू हमने आपको बताई थी सत्ताईस हज़ार दो सौ।
वर्ग फुट होता है, ठीक है। तो वहीं अगर कुल क्षेत्रफल आपका दो लाख सत्रह हज़ार आठ सौ वर्ग फुट आया है तो एक वर्ग फुट का डाटा अगर इसमें इसमें भाग करेंगे तो ये बीघे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सिंपली सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस से जब इसमें आप कैलकुलेटर से भाग कर लीजिएगा, एक्यूरेट आएगा। यानी सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस का जब दो लाख सत्रह हज़ार आठ सौ में भाग करेंगे तो ये निकल के आएगा आठ बीघा। यानी आपका जो डाटा है लाठे का एक्यूरेट है, यानी किसी भी प्रकार की त्रुटि नहीं है, आप आसानी से इसको कन्वर्ट कर सकते हैं अपने खेतों को। तो सिंपली आपको कुछ बातों को याद रखना होगा, यानी एक बीघा बराबर आपका बात देखा जाए तो ये होता है आपका 400 वर्ग लाठा, ठीक, यानी स्क्वायर लाठा आपका। वहीं एक बिस्वा की अगर हम बात करें, ये आपका कितना होता है, ये होता है आपका 20 वर्ग लाठा। 20 वर्ग लाठा का मतलब समझ रहे हैं आप, एक बिस्वा आपकी ज़मीन तभी होगी जब चार लाठे की लंबाई हो और पाँच लाठे की चौड़ाई हो। ये आपका खेत टोटल एक बिस्वा होगा। अगर एक लाठा लंबा एक लाठा चौड़ा है तो एक धूर होगा ये, ठीक है। वहीं एक धूर की अगर बात करें तो ये एक वर्ग लाठा होता है। और फुट की बात करें वर्ग फुट की, तो ये होता है अड़सठ दशमलव जीरो छः सौ पच्चीस वर्ग फुट होता है एक धूर का। आ, ये बिस्वा की अगर हम बात करें, इसका भी आप गुणा कर लेंगे अड़सठ दशमलव में बीस का, तो ये तेरह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस वर्ग फुट निकल के आएगा। तो कहीं भी कोई त्रुटि नहीं है, आसानी से बात समझ रहे होंगे। आप लाठे के माध्यम से खेतों का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।